राम राम सभी को नमस्कार, सुप्रभात। अपने तीन क्लासें हो चुकी है, ये पांच मिनट से संबंधित जो क्लास है इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और स्टेटस जरूर लगाया करो भी इस क्लास का, है ना। और यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आए assistantprofessor के अंदर है, जो पहला अपनी पहली क्लास है पाबूजी से संबंधित, वो पूरा पूरा क्वेश्चन अपने आ चुका है assistantprofessor में। तो आगे आपको भी इसी प्रकार के चमत्कार जो हैं वो देखने को मिलेंगे, क्वेश्चन जरूर आएंगे। रासो जो साहित्य है ये ज्यादातर अधिकांशतः ध्यान रखना वीर रस से संबंधित है और रासो जितने भी साहित्य हैं उन्हें दो या तीन अपने क्वेश्चनों के अंदर पढ़ लेंगे, है ना। तो देखो चंद्रवरदाई की जो रचना है वो निम्न में से कौन सी है? चंद्रवरदाई ने पृथ्वीराज रासो जो ग्रंथ है इसकी क्या की थी? रचना की थी। पृथ्वीराज रासो जो ग्रंथ है इसे लिखना प्रारंभ कौन करता है? चंद्रवरदाई करता है। पृथ्वीराज रासो जो ग्रंथ है इसमें जो कुल अध्याय है ये अध्याय कितने हैं? 69 अध्याय है। इसमें लगभग ध्यान रखना कि छंद जो हैं ये कितने हैं? एक लाख के करीब इसमें क्या है? छंद है। और ये किस शैली से संबंधित है? तो पिंगल शैली से संबंधित ये क्या रहता है? ग्रंथ रहता है। इसमें तराइन के युद्धों का अपने को क्या मिलता है? उल्लेख मिलता है। तराइन के जो युद्ध हैं उनका क्या मिलता है? उल्लेख मिलता है। इस ग्रंथ को जो पूरा है, इस ग्रंथ को जो पूरा है ये किसने किया था? तो दत्तक पुत्र था चंद्रवरदाई का जलहण। जलहण के द्वारा इस ग्रंथ को क्या किया जाता है? पूरा किया जाता है। जलहण ने इस ग्रंथ को क्या किया था? पूरा किया था। बीसलदेव जो रासो है, इस बीसलदेव रासो की जो रचना है ये नरपति नाला के द्वारा की जाती है। नरपति नाला के द्वारा इसकी रचना की गई थी। और इस ग्रंथ में अपने को ध्यान रखना कि बीसलदेव, बीसलदेव जिनका मूल नाम क्या है? विग्रहराज चतुर्थ है। विग्रह राज चतुर्थ है, विग्रहराज चतुर्थ और राजमती, ध्यान रखना विग्रहराज चतुर्थ और राजमती जो है इनकी प्रेम कथा का क्या मिलता है अपने को? उल्लेख मिलता है। तो इनकी प्रेम जो कथा है उसका उल्लेख मिलता है। और ये प्रेम रस से और श्रृंगार रस से संबंधित ये क्या रहता है? ग्रंथ रहता है। तो प्रेम और श्रृंगार रस से संबंधित ये ग्रंथ रहता है। और जो राजमती है, ये राजमती ध्यान रखना कि परमार शासक भोज की क्या थी? पुत्री थी। तो परमार राजा, परमार राजा भोज की ये क्या थी? पुत्री थी। तो परमार राजा भोज की ये राजमती क्या थी? पुत्री थी। तो बीसलदेव रासो की रचना करने वाला कौन था? नरपति नाल था। सती रासो, सती रासो की रचना किसने की? सूर्यमल मिश्रण के द्वारा की जाती है। सूर्यमल मिश्रण के द्वारा किसकी रचना की जाती है? सती रासो की रचना की जाती है। और सूर्यमल जो मिश्रण है इन्हें राजस्थान का, राजस्थान का राज्य कवि का दर्जा है, राज्य कवि का क्या है? दर्जा है। और इन पर 1990 में दो रुपए की, 1990 में दो रुपए की क्या जारी हो चुकी है? डाक टिकट इनके ऊपर जारी हो चुकी है। तो 1990 में इन पर कितने रुपए की डाक टिकट जारी हो चुकी है? तो दो रुपए की इनके ऊपर ध्यान रखना डाक टिकट जारी हो चुकी है। किन पर? सूर्यमल मिश्रण के ऊपर डाक टिकट जारी हुई है। नेक्स्ट आता है राम रासो। राम रासो, राम रासो रचना किससे संबंधित है? माधो दास जी धदवड़िया से है। माधो दास धदवड़िया से है। और माधोदास धदवड़िया जो है ये अपने कहां से संबंधित है? बलुंदा, बलुंदा गांव से संबंधित है। और बलुंदा गांव वर्तमान कहां पर आता है? अपने ब्यावर में आता है। कहां पर आता है? ब्यावर में आता है। और ये जोधपुर रियासत में थे। कहां पर थे? जोधपुर रियासत में थे। और जोधपुर रियासत में किसके दरबार में? तो सूर सिंह के दरबार में थे। किसके दरबार में? सूर सिंह के दरबार में थे, जो कहां से संबंधित है? अपने मारवाड़ रियासत से संबंधित है। तो जोधपुर रियासत से संबंधित थे। माधोदास धदवड़िया जो है इनकी रचना और भी अपने, तो इनकी रचना अपने बात करें तो एक इनकी रचना आती है अक्षर बावनी आती है। कौन सी रचना है? अक्षर बावनी की इन्होंने रचना की थी। इसके अलावा इनकी रचना एक निशानी आती है, निशानी इनकी एक रचना है। कि इनकी रचना है? माधो दास जी की रचना है। एक इनकी रचना आती है बासा दसम, बासा दसम स्कंद, बासा दसम स्कंद जो है वो माधोदास जी की क्या रहती है? रचना रहती है। तो बासा दसम स्कंद जो है माधोदास जी की रचना है। एक इनकी रचना आती है गज मोख, गज मोख इनकी रचना आती है। तो गज मोख इनकी रचना है। अब एक चीज ध्यान रखना कि अपने यहां पर एक निशानी रचना आई है, और निशानी रचना आई है तो एक ध्यान रखना संत है अपने, संत हरि राम दास जी हैं। संत हरि रामदास जी जो हैं इनकी रचना अपने कौन सी है? निशानी ही इनकी क्या है? रचना है। एक अपने रचना आती है सेनानी आती है, और ये सेनानी रचना जो है वो मेघराज मुकुल की है। मेघराज मुकुल जो है उनकी रचना अपने कौन सी है? सेनानी रचना है, जिसमें हाड़ी रानी के बारे में बताया गया। हाड़ी रानी शीश काट के दे दियो क्षेत्राणी। तो ये दोनों रचना भी ध्यान रखना कि अपने को ध्यान रखनी। ये राम स्नेही संप्रदाय से संबंधित है, सिंहस्थल शाखा से संबंधित है।
अब अपने देखो याद करने की कोशिश इन्हें करते हैं, याद कैसे करना है तो देखो सामने देखेंगे अपने याद कैसे करना है। देखो चंद्र, चंद्र देखो चंद्र, चंद्रमा और पृथ्वी, चंद्रमा और पृथ्वी पर जीवन है। चंद्रमा और पृथ्वी पर क्या है? जीवन है। चंद्रमा और पृथ्वी पर क्या है? जीवन है। चंद्रमा और पृथ्वी पर क्या है? जीवन। चंद्रमा पृथ्वी पर क्या है? जीवन है। चंद्रमा पृथ्वी पर जीवन। चंद्रवरदाई ने लिखा पृथ्वीराज रासो पूरा जलन करता है। चंद्रवरदाई का मूल नाम जरूर ध्यान रखना, ये कई बार पूछ लेता है। तो इसका मूल नाम जो है ये पृथ्वी भट्ट है, पृथ्वी भट्ट है। ये मूल नाम इसका क्या है? पृथ्वी भट्ट है। चंद्रमा, चंद्रमा पृथ्वी पर जीवन संभव है। चंद्रमा पर तो अभी खोज चल रही है और पृथ्वी पर जीवन संभव है। बीसल, बीसल जो है, बीसल देव, बीसल देव रासों की रचना करने वाला कौन है? नर है। नर, नर किसका पति है? नर पति है, नर पति। तो ध्यान रखना कि राजमती का पति कौन है? विग्रह राज है। राजमती का पति कौन है? विग्रह राज है। तो नर का पति, तो राजमती का जो पति है वो विग्रह राज है। सती सह से, सती सह से सूर्यमल मिश्रण सती होंगे तो ध्यान रखना अग्नि की आवश्यकता पड़ती है और अग्नि के समान तेज किसमें है? सूर्य में है। तो सती होंगे तो अग्नि के समान तेज है। यह भी ध्यान रखना किस भाषा से संबंधित है? पिंगल से है। राम माधो, राम माधो, राम माधो, राम माधो, राम माधो। राम का अक्षर अक्षर पर नाम है, राम का अक्षर अक्षर पर नाम है। राम की हर जगह निशानी है, राम की हर जगह क्या निशानी है। राम ने ध्यान रखना कि दसम, दसम मतलब दस शीश वाले का वध किया था। राम ने दस शीश वाले का क्या किया था? वध किया था। राम माधो एक है, राम माधो एक है। राम माधो का नाम अक्षर अक्षर पर है, राम की निशानियां हैं। और ध्यान रखना कि राम ने दस शीश वाले का क्या किया था? वध किया था। और गज मोख, गज मोख विष्णु जो थे राम का, राम विष्णु के स्वरूप हैं, तो गज मोख, गज मोख विष्णु भगवान ने ध्यान रखना मगर को गज को मगर से छुड़ाया था। और अगर अपने बात करें तो माधोदास ददवड़िया बलुंदा ब्यावर से सूर सिंह के दरबार में थे, जोधपुर रियासत। संत हरिदास जी जो हैं इन्होंने निशानी की रचना की थी, मेघराज मुकुल ने सेनानी की रचना की थी। तो ये अपने रासों से संबंधित अपने क्वेश्चन थे, ठीक है, रासों से संबंधित अपनी जानकारी थी। क्लास आपको कैसी लगी कमेंट जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।